किसान आंदोलन शुरू होने के साथ ही इस समय MSP फिर चर्चा में आ गया है। किसानों की एक मांग यह भी है कि MSP की गारंटी मिले और साथ ही सी टू प्लस पचास प्रतिशत के फार्मूले पर इसका रेट तय हो। MSP तय करने वाले कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, कैप, के एक आंकड़े के अनुसार देश के दो राज्यों मध्य प्रदेश और पंजाब में गेहूं की जो लागत आती है, उसके मुकाबले जो इस साल अप्रैल में जो MSP मिलेगी वो सी टू प्लस पचास प्रतिशत के फार्मूले से ज़्यादा है। इस फार्मूले के अनुसार संपूर्ण लागत पर 50 फीसदी लाभ तय करके MSP घोषित करने की मांग की जाती है। दोनों राज्य मिलकर भारत के गेहूं उत्पादन का लगभग 35 प्रतिशत पैदा करते हैं। रबी विपणन सीजन 2023 से 24 में केंद्रीय पूल के लिए की गई कुल खरीद में 70 प्रतिशत से अधिक का योगदान इन्हीं दोनों सूबों ने किया था। रबी मार्केटिंग सीजन आरएमएस 2024 से 25 के लिए गेहूं की MSP दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल है। कृषि लागत और मूल्य आयोग के आंकड़ों के मुताबिक इन दोनों सूबों में इतना MSP सी टू प्लस पचास प्रतिशत फार्मूले से अधिक है। किसान सी टू प्लस पचास प्रतिशत के आधार पर ही MSP तय करने की मांग कर रहे हैं, यानी संपूर्ण लागत पर। हालांकि C A C P two plus F L फार्मूले के आधार पर MSP की सिफारिश करता है और सरकार उसी पर इसकी घोषणा भी करती है। सरकार जिस फार्मूले पर MSP तय कर रही है उसमें संपूर्ण लागत नहीं जोड़ी जाती। सीएसीपी ने पंजाब के लिए गेहूं के उत्पादन की सीटू लागत एक हजार पाँच सौ तीन रुपये प्रति क्विंटल आकी है। इस लागत के मुकाबले किसानों को दो हजार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल का MSP मिलेगा, यानी सात सौ बहत्तर रुपये प्रति क्विंटल या इक्यावन दशमलव तीन छह प्रतिशत का रिटर्न। वर्तमान में चल रहे किसान आंदोलन में मुख्य तौर पर पंजाब के ही किसान शामिल हैं। इसी तरह धान के लिए पंजाब के किसानों को टू लागत पर रिटर्न उनचास प्रतिशत और टू प्लस एफ एल पर एक सौ बावन प्रतिशत था। सीएसीपी की रिपोर्ट के अनुसार खरीफ विपणन सीजन 2023 से 24 के दौरान पंजाब में धान के लिए अनुमानित टू प्लस एफ एल लागत आठ सौ चौंसठ रुपये प्रति क्विंटल और टू लागत एक हजार चार सौ बासठ रुपये प्रति क्विंटल आकी गई थी। जब इसकी तुलना MSP दो हजार एक सौ तिरासी रुपये प्रति क्विंटल से की जाती है तो ए दो प्लस एफ एल पर रिटर्न एक सौ बावन दशमलव छह छह प्रतिशत और सी दो लागत पर उनचास दशमलव तीन दो प्रतिशत आता है। पंजाब का गणित अलग क्यों है? आइए जानते हैं। दरअसल पंजाब में अधिक रिटर्न का एक कारण अधिक उपज भी है। रिपोर्ट के अनुसार राज्य में धान की उपज उनहत्तर दशमलव आठ चार क्विंटल प्रति हेक्टेयर होने का अनुमान लगाया गया था, जबकि देश की उपज तैंतालीस दशमलव छह छह क्विंटल प्रति हेक्टेयर है।
रबी मार्केटिंग सीजन 2023 से 24 के लिए पंजाब की अनुमानित गेहूं उपज उनचास दशमलव नौ आठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर थी, जो देश में सबसे अधिक है। देश के कुल गेहूं उत्पादन में पंजाब की हिस्सेदारी पंद्रह फीसदी है और यह यूपी और मध्य प्रदेश के बाद तीसरे स्थान पर है। सिर्फ दो राज्यों मध्य प्रदेश और पंजाब की लागत के आधार पर देखा जाए तो दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये की गेहूं की MSP सी टू प्लस पचास प्रतिशत के फार्मूले से ज़्यादा है। लेकिन यहाँ यह भी सोचने और देखने वाली बात है कि सरकार राज्यों की लागत के आधार पर MSP नहीं तय करती, बल्कि राज्यों की सिफारिशों को हाशिए पर रखकर औसत लागत निकालकर टू प्लस एफएल फॉर्मूले के आधार पर MSP देती है। देश में औसत सी टू लागत एक हजार छह सौ बावन रुपये प्रति क्विंटल है। इस आधार पर अगर सी दो प्लस पचास प्रतिशत के फार्मूले से MSP तय हो तो गेहूं का सरकारी दाम दो हजार चार सौ अठहत्तर रुपये प्रति क्विंटल होगा, जबकि सरकार ने दो हजार दो सौ पचहत्तर रुपये की MSP तय की है, यानी सी दो के मुकाबले दो सौ तीन रुपये कम है। आपको बता दें कि गेहूं की सबसे ज्यादा लागत महाराष्ट्र में आती है। यहां पर सी टू लागत दो हजार सात सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल है। ऐसे में अगर पंजाब की तर्ज पर महाराष्ट्र में सी टू आधार पर दाम की बात करें तो MSP चार हजार एक सौ दो दशमलव पाँच रुपये प्रति क्विंटल देनी होगी। सरकार राज्यों की औसत लागत के आधार पर टू प्लस एफएल फार्मूले से MSP देती है। महाराष्ट्र में गेहूं की टू प्लस एफएल लागत दो हजार एक सौ पचानवे रुपये प्रति क्विंटल है। अगर राज्यों की अपनी लागत के आधार पर MSP दी जाए तो महाराष्ट्र में गेहूं की MSP तीन हजार दो सौ बानवे दशमलव पाँच रुपये प्रति क्विंटल होगी। Bureau report, market times TV.